नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फाइलम Echinodermata. फाइलम Echinodermata के characters, classification and types. Phylum Echinodermata का जो क्लासिफिकेशन है वो कोटा विश्वविद्यालय कोटा के जो सिलेबस में दे रखा है वो उपवर्ग तक दे रखा है। इसमें हम इसका संक्षिप्त ऐतिहासिक परिचय पढ़ेंगे। इकाइनोडर्मेट जंतुओं को अति प्राचीन काल से जाना जाता है। अनेक वर्षों तक इकाइनोडर्मेट और सीलेंट्रेट प्राणियों को उनके वयस्कों में अरीय सम्मित होने के कारण, जो इकाइनोडर्मेट है और सीलेंट्रेट प्राणी दोनों रेडियल सिमेट्रिकल है, अरीय सम्मित है, तो उनके वयस्कों के अरीय सम्मित होने के कारण रेडिएटा के अंतर्गत वर्ग की भांति में रखा गया है। अठारह सैंतालीस में ल्यूकार्ट द्वारा इन्हें सर्वप्रथम रेडिएटा के पृथक समूह में मान्यता दी गई है। नाम की उत्पत्ति, Echinodermata का जो नाम है वो इसकी त्वचा के आधार पर, यानी इकाइनोस मीन्स हेड हॉग, कांटेदार, और डर्मा मीन्स स्किन, यानी कि इसकी त्वचा पर कांटे जैसी सूल पाया जाता है। का ग्रीक भाषा में शाब्दिक अर्थ कंटकित, स्पाइनी या कटीली त्वचाधारी होता है, तथा इनके टेस्ट पर, चोल पर, त्वचा पर होने वाले कंटकों से यह स्पष्ट ज्ञात हो जाता है कि ये Echinodermata संघ का प्राणी है। सर्वप्रथम सत्रह सौ चौंतीस में जैकब क्लीन ने इस नाम का प्रयोग किया, एकेनाइडी जंतुओं के लिए किया, और ग्रीक लोग हैज हॉग और सी अर्चिन दोनों के लिए एकाइनेस नाम का प्रयोग करते हैं, क्योंकि दोनों कटीले दिखाई देते हैं। तो एक विशिष्ट प्रकार के सी अर्चिन के लिए एकाइनेस शब्द का प्रयोग किया जाता है। कंटकों का होना ही इस संघ की पहचान नहीं है, क्योंकि केवल सी अर्चिन, ब्रिटल स्टार, सागर तारों में ही कंटक पाए जाते हैं। कुछ और भी पहचान के लक्षण हैं। परिभाषा, इकाइनोडर्म नितांत रूप से समुद्रवासी और अधिकतर तलीवासी, आंतर्गुह्य प्रगुह्य त्रिजन स्तरीय प्राणी होते हैं, यानी इनकी जो बॉडी है उसमें तीन स्तर होते हैं, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। इनके शरीर में लार्वा की द्विपार सम्मिति से व्युत्पन्न पंचभागी अरीय सम्मित होती है, और इनके शरीर में त्वचा में धंसा कैलकेरियाई प्लेट या कंटिकाएं का बना अंतःकंकाल होता है। प्रगुह्य उत्पन्न एक विशिष्ट जल संवहन तंत्र, असंख्य पादाभ या नालपाद, एक बहिर्चर्मीय तंत्रिका तंत्र होता है, अनिश्चित सिर या मस्तिष्क, वृक्कों का अभाव और जननिक ग्रंथियां विशिष्ट वाहिनियों द्वारा सीधी बाहर खुलती है। अब इसके सामान्य लक्षण हम देखते हैं। इकाइनोडर्म के सामान्य लक्षण हैं।
इसकी लगभग सात हज़ार जातियाँ ज्ञात है और यह ड्यूटेरोस्टेम अकेशेरुकी प्राण जंतुओं का केवल एक बड़ा समूह है। बेयर ने 1900 में इस संघ को जंतु जगत के सबसे अच्छे लक्षण और स्पष्ट संघों में से एक बताया था, जिसमें नंबर वन अंग तंत्र कोटि का शरीर संगठन, यानी शरीर का संगठन अंग तंत्र कोटि का है, अंगों का डेवलपमेंट हो चुका है। त्रिजन स्तरीय प्रगुह्य सीलोमेट है तथा अरीय सम्मित प्राय पंचभागीय किंतु लार्वा अवस्था द्विपार सम्मित। व्यस्त अरीय सम्मित है, रेडियल है, लेकिन लार्वा बाइलेटरल सिमेट्रिकल द्वि द्विपार सम्मित होता है। शरीर अखंडित, ग्लोबाकार, तारे के समान, गोलाकार, बिंबाकार या लंबाई में बढ़ा हुआ होता है। सिर का अभाव होता है। शरीर की सतह पाँच सम्मित रूप से विकीर्णित बीथी, यानी कि पाँच भुजाएँ हैं, जिसको एम्बुलेक्रल या विकीर्णित बीथी, एम्बुलेक्रल लेक्रा और पाँच एकांतित अंतरारीय एम्बु इंटर एम्बुलेक्रल क्षेत्रों द्वारा चिन्हित किया जाता है। एपिडर्मिस द्वारा आवृत शूलों एवं डर्मीय कैलकेराई अस्थिकाओं का बना कंकाल है। शूलों के अंत अत्यंत नुकीले होने के कारण इन पर से एपिडर्मिस फटकर हट जाती है। गमन हेतु पादाभों, पोडिया या नालपादों, ट्यूब फिट सहित जल संवहन तंत्र, ये इनका इंपॉर्टेंट करेक्टर है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम। प्राय एक प्रारंभ प्ररंध्रक यानी मैड्रिपोराइट सहित होता है, जो मैड्रिपोराइट एबोरल सरफेस पर होता है। प्रगुहा सिलोम आंतर्गुह्य प्रकार की, जिसमें पर्यंतरंग गुहिका एवं जल संवहन तंत्र की गुहिका सम्मिलित, प्रगुह्य कोशिकाओं सहित प्रगुह्य द्रव, आहारनाल सीधी या कुंडलित, संवहन तंत्र एवं रुधिर तंत्र प्रगुह्य या परिरुधिरीय वाहिकाओं में बंद, श्वसनांगों में चर्मीय क्लोम यानी डर्मल ब्रैंकिय, नालपा ट्यूफिड, श्वसन वृक्ष रेस्पिरेटरी ट्री और प्रपुटिया यानी वर्षी सम्मिलित होते हैं। तंत्रिका तंत्र में मस्तिष्क का अभाव होता है और परिमुख वलय तथा अरीय तंत्र का उपस्थिति यानी मस्तिष्क नहीं होता है और जो पाँचों भुजाएँ जहाँ से निकलती है उसमें परिमुख वलय एक चारों तरफ की रिंग पाई जाती है। स्पर्शग्राही अंग, रसायनग्राही, अंतस्थ स्पर्शक, प्रकाशग्राही एवं संतुलन पुटिया आदि ज्ञानेंद्रिया अति कम विकसित होती है। उत्सर्जी अंगों का अभाव होता है। सामान्यतः एक लिंगाश्रयी जनन ग्रंथि बड़ी और केवल एक या अनेक, निषेचन बाह्य है, स्वतंत्र प्रलावी लार्वा है के रूप में परिवर्धन अप्रत्यक्ष है। टूटे हुए नष्ट हुए भागों को पुनरुद्भवन की विशेषता है और नितांत रूप से समुद्रवासी होते हैं। वर्गीकरण वैसे हम इसको देखते हैं कि संघ Echinodermata को मुख्यतः दो उपसंघों में बांटा जाता है। नंबर वन, एक नंबर उपसंघ है इसका एलुथेरोजोआ, एलुथेरोजोआ, और दूसरा उपसंघ है पालमेटोजोआ। तो जो उपसंघ एलुथेरोजोआ है, इस उपसंघ में उपवर्ग स्तर तक हम अध्ययन करेंगे और इसमें एलुथेरोजोआ में यानी एलुथोरस मीन्स है फ्री लिविंग, स्वतंत्र रूप से और जीवित प्राणी, मुक्त रूपी Echinodermata जंतु, जिसमें वर्ग पहला है एस्टेरॉइडिया, जिसमें सितारा मछलियाँ सागर तारे आते हैं। केंद्रीय बिंब से स्पष्ट रूप से पृथक न होते ही पांच या अधिक भुजाएं होती है। मुख तल की ओर बीती खांचों में स्थित चूसकों सहित नालपाद होती है। गुदा एवं प्ररंध्रक यानी मेड्रोपोराइट अपमुख सतह पर होता है और ब्रंथपाद जिनको पेडिसिलेरिया कहते हैं उपस्थित होते हैं। और मुक्तजीवी मंद विसर्पण परभक्षी एवं अपमार्जक, ये कुछ इनके विशिष्ट करेक्टर है। उसमें उपवर्ग सेमेस्टराइडिया है, जिसमें पैलियोजोइक कालीन जीवाश्म तारे हैं। प्लेस्टेरियस या लेटिरेडियाटा, जिसमें केवल एक जीवित जाति है। दूसरा उपवर्ग है इसका यूस्टेराइडिया, जिसमें जीवित सागर तारे हैं। इसमें गण दे रखे हैं, जैसे फेनेरोजोनिया, फेनेरोजोनिया जो गण है उसका एक्स्ट्रा पेक्टिन, तुइडिया, गोनिएस्टर, ऑरिएस्टर, पेंटासिरोस, ये सब इसी में आते हैं उपवर्ग यू एस्टेराइडिया के अंतर्गत। दूसरा गण इसमें स्प्यूनुलोसा है। स्पिनुलोसा में आप उदाहरण देंगे, देखेंगे यहाँ पर, जिसमें सोलेस्टर है, एस्टेराइना है, टेरेस्टर है, एकाइनेस्टर है। तीसरा जो गण है इसका फारसी पुलेटा है। फारसी पुलेटा में एस्टेरियस, जो तारा मछली आपके कोर्स में एस्टेरियस, वो इसके अंतर्गत आती है गण फारसी पुलेटा के अंदर। अब हम बात करेंगे दूसरे वर्ग ऑफियूराइडिया। ऑफिस में स्नेक सर्प, ओरा टेल यानी पुच्छ, इडियोसेन रूप यानी कि जिन सांप की पूंछ की तरह उनमें जो शरीर है, जो भुजाएं हैं वो ऐसी लगती है। ब्रिटल तारे और उनके संबंधी शरीर तारे के समान और भुजाएं केंद्रीय बिंब से स्पष्टता चिन्हित। इनमें वृंत पादों का यानी पेडिसिलेरिया का अभाव होता है। आमाशय कोशाकार, गुदा का अभाव, बीती खांचों यानी एम्बुलेक्ट्रल ग्रुप्स जिनको कहते हैं, बीती खांचों का अभाव या अस्थिकाओं से ढकी हुई, और नाल पादों में चुस्कों का अभाव और प्ररंधक यानी मेड्रिपोराइट मुख्य सतह पर, जबकि औरों में एबोरल सतह पर होता है।
इसमें कुछ गण हैं इसके, जो वर्ग है ऑफ्यूराइडिया का वो गण है ऑफ्यूरी, इसमें ऑफ्यूरा ऑफ्योथ्रिक्स ये होता है। दूसरा गण है यूरिएली, जो साधारणतः शाखित भुजा है और इसका उदाहरण है गार्गोनासेफेलस एस्टेरोनिक्स। और तीसरा वर्ग है एकिनाइडिया। एकिनाइडिया मीन्स हैज हॉग, कटीला रूप, समुद्री अर्चन एवं बालू डॉलर, सैंड डॉलर इसको कहते हैं, ये इसको उदाहरण है। और इसमें शरीर बिंब या अंडाकार या अर्धगोलाकार और भुजाविहीन है। कंकाल या चोल संहत, जिसमें गतिशील शूल एवं तीन जबड़े वाले वृंतपाद है। चवर्णक उपकरण तथा अरस्तु की लालटेन में दांत उपस्थित होते हैं। भीति खांचे अस्थिकाओं द्वारा आवृत नाल पादों में चूसक उपस्थित, जनन ग्रंथियां सामान्यतः पांच या इससे कम। इसमें उपवर्ग दो उपवर्ग दे रखे हैं, तीन, जो तीन उपवर्ग है पहले नंबर का ब्रोबी ऑसीडेराइडा। प्रत्येक अंतर्वीथी क्षेत्र में प्लेट की केवल एक पंक्ति प्रारूपी लेंटर्स का अभाव होता है और अरीय प्ररंधक है। उदाहरण केवल एक विलुप्त ऑर्डोविशियन वंश है, उसका नाम है ब्रोथिऑसीडेरिस। दूसरा उपवर्ग है रेगुलेरिया। शरीर ग्लोबाकार, पंचखंडीय और वर्तमान सदस्यों में अंतर्वीथी क्षेत्रों में प्लेट की दो दो पंक्तियां, मुख केंद्रीय सुविकसित अरस्तु की लालटेन इसका उदाहरण है। गुदा केंद्रीय अपमुख सतह पर और सुविकसित एपिकल प्लेटों सहित और प्ररंधक मुख सतह पर। इसके कुछ गण हैं लेपिडोसेंट्राइडी, इसमें पेलियोडिस्कस है, मेलानिकाइनाडाई, मेलानिकाइनाइडी, इसमें उदाहरण है मेलानिकाइनस, और तीसरा गण है सीडेराइडा, और इस सीडेराइडा के अंतर्गत उदाहरण है वो है हिस्टोसिडेरिस। चौथा जो गण है डार्डीमेटाइडा। डाइडीमेटाइडा में शरीर चोल प्राय संयुक्त बीथी प्लेटों सहित गोलाकार होता है और अपमुख एवं केंद्रीय गुदा उपस्थित होती है, तो इसमें उदाहरण है एकाइनस। अब तीसरा उपवर्ग है एरेंगुलेरिया। एरेंगुलेरिया उपवर्ग में शरीर अंडाकार या वृत्ताकार और मुख अपमुख रूप से चपटा, मुख केंद्रीय या मुख सतह पर आगे की ओर विस्थापित, गुदा सीमांत या प्लेटों के शीर्ष से बाहर, प्राय नालपाद प्रचालक नहीं। इसमें जो गण हैं वो गण हैं चार। इसमें पहला गण है होलेपेक होलेक्टिपाइडा, यह होलेक्टिपाइडा है और होलेक्टिपाइडा में उदाहरण है होलेप्टिपस। दूसरा है कैसीडुलाइडा, कैसीडुलाइडा में उदाहरण है कैसीडुलस। तीसरा गण है क्लाइपिएस्ट्राइडा और इसका उदाहरण है क्लाइपिएस्टर। और चौथा जो गण है वो है स्पेंटागाइडा, स्पेंटागाइडा इसका उदाहरण है स्पेंटेगस। अब हम बात करते हैं चौथे वर्ग की, होलोथुराइडिया, जिसमें होलोथुरिया या समुद्री खीरा जिसका नाम है वो आता है। होलोथुराइडिया में सागरी खीरे, भुजा एवं शूला का अभाव, मुख अपमुख अक्ष की दिशा में शरीर बढ़ा हुआ, शरीर भित्ति चर्मिल, मुख आगे की ओर स्पर्शकों से घिरा हुआ, छिपी हुई बीथी खांचे यानी एम्बुलेक्रल ग्रुप्स है वो छिपी हुई है, नालपाद चूसक युक्त, श्वसन के लिए प्राय श्वसन वृक्ष उपस्थित, यानी इनके जो मुख है वहाँ के चारों तरफ ऐसा लगेगा जैसे कुछ चारों तरफ कुछ चीज़ें फैल रही है, शाखाएं जैसे फैल रही है, जो श्वसन वृक्ष है। इसमें जो गण हैं वो गण आप देखेंगे। नंबर वन डेंड्रोकाइराटा, उदाहरण कुकुमेरिया समुद्री खीरा जिसका समुद्र खीरा के रूप से जाना जाता है। दूसरा है एसपी डाकायरोटा, इसका उदाहरण है होलोयूरिया। और तीसरा गण है एलासीपोडा, इसका पेलोगोथुरिया। और चौथा गण है मालपाडोनिया, इसका मालपाडोनिया का जो उदाहरण है वो मालपे मालपेडिया। और पांचवा गण है एपोडा, जिसको साइनेप्टा या लेप्टो साइनिडा जो भी है, ये इसके उदाहरण है। अब हम बात करेंगे दूसरे उपवर्ग की, Pelmatozoa. Palme means palmato means stalk, वृंत, जोअस मीन्स एनिमल। सब्रंत स्थानबद्ध एकाइनोडर्मेट जंतु होते हैं। इसमें जो वर्ग है वो क्रिनाइडिया है और क्रिनाइडिया वर्ग में सागर लिलिया। शरीर जीवन के कुछ काल के लिए या संपूर्ण जीवन भर के लिए एक अपमुख वृंत द्वारा चिपका हुआ, मुख एवं गुदा दोनों मुख सतह पर, भुजाएं पिच्छ की हैं, नाल पादों में पादपों में चूसकों का अभाव है, प्ररंध्रक शूल और वृंत पादों की अनुपस्थिति है, मुख सतह पर पक्षमात बीछी खाते खांचे उपस्थित है। इसमें कुछ इसके गण जैसे आर्टिकुलेटा दिया है, इसमें एंटीडॉन जो है सी लिली है, पिच्छ तारा जिसको नियोमेट्रा, फेदर स्टार, ये इसके कुछ उदाहरण हैं। अब मैं आपको जनरली एक चित्र जो बता रहा हूँ ये पेंटासिरोस है। पेंटासिरोस ये इसकी ओरल सतह है जिसमें आप देख रहे हो, अपमुख सतह है, एबोरल सतह, और ये है ओरल सतह। ये माउथ है बीच में, ये इसकी आर्म्स है पांचों, और ये एम्बुलेक्रल ग्रुप्स है, ये अंदर की तरफ नली जाती हुई दिखाई दे रही है। और जो ये दिखाई दे रहा है ये है मार्जिनल स्पाइन और ये है मार्जिनल प्लेट। ये ट्यूब फिट है, ये ट्यूब फिट है, ये ऑरल थी, ये एबोरल सतह है। यहाँ आपको दिखाई दे जाएगा, आर्म्स बोलते हैं, स्पाइन्स बोलते हैं, सेंट्रल डिस्क है और ये चारों तरफ इसके रिंग्स है, ये रिंग्स है नर्वस सिस्टम के। इसी तरह एस्ट्रोपेक्टिन इस प्रकार का है, वो पेंटासिरस था, ये एस्ट्रोपेक्टिन है। ये आपको मेड्रिपोराइट दिखाई दे रहा है एबोरल सतह पर, अपमुख सतह दृश्य है। ये लिली है, ऑफियोथ्रिक्स है, और जिसको अभी लास्ट में होलोथूरिया जिसको कहा था, कुकुमेरिया, ये कुकुमेरिया है, और ये एकाइनस दिखाई दे रहा है। तो ये इस प्रकार के कुछ इसके प्राणी हैं। धन्यवाद।